हाय गाइज, आप देख रहे हैं Fantasygl, आप लोग का Fantasygl में स्वागत है। तो चलिए बायोलॉजी का पार्ट थ्री है और अच्छा लगे वीडियो तो लाइक और सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिए। चलिए इक्यावन नंबर क्वेश्चन है, उन कोशिकाओं के समूह को जिनकी उत्पत्ति और संरचना समान होती और जो एक विशेष कार्य के लिए कार्य करने के लिए विशेषज्ञता प्राप्त होते हैं। उदाहरण के लिए शरीर में मांसपेशियों की कोशिकाएं उन मांसपेशियों को बनाती हैं जो शरीर की गति से संबंधित, उसे क्या कहते हैं? ये बताइए। छोटा एकदम क्वेश्चन है, इसको इतना बड़ा कर दिया है कि आपको पढ़ने में समय लगेगा और एग्जाम में भी पढ़ने में समय लगा लगता होगा एक मिनट तक। तो इसको क्या कहते हैं, सिंपल में समझिए, कोशिकाओं के समूह को हम ऊतक कहते हैं। सिंपल है, ये कहने का क्वेश्चन का मतलब है कि कोशिकाओं के समूह को क्या कहते हैं, तो ऊतक कहते हैं। तो वही है आपका बी ऑप्शन सही है, कोशिकाओं के समूह को ऊतक कहते हैं। तो चलिए इक्यावन नंबर क्वेश्चन का आंसर बी है और आप डिस्कशन भी पढ़ सकते हैं। हिस्टोलॉजी किसको कहते हैं? ऊतकों के अध्ययन को हिस्टोलॉजी कहते हैं। और बावन नंबर क्वेश्चन है, रक्त और रक्त और हड्डियाँ यानी क्या है? रक्त और हड्डियों को हम क्या कहते हैं? तो हम उसको एक संयोजी ऊतक कहते हैं। तो बावन नंबर क्वेश्चन का आंसर ए आपका सही है, संयोजी ऊतक। तिरपन नंबर क्वेश्चन है, रक्त एक प्रकार का ऊतक का उदाहरण, यानी रक्त कैसा ऊतक है? तो एक संयोजी ऊतक है। आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा, संयोजी ऊतक। रक्त क्या है? रक्त एक प्रकार का संयोजी ऊतक है। तो आपका सी ऑप्शन चौवन नंबर का सही हो जाएगा। ये तिरपन नंबर का बी है ऑप्शन सही, संयोजी ऊतक, और चौवन नंबर का सी आपका एक एक संयोजी ऊतक आंसर सही है चौवन नंबर का। पचपन नंबर क्वेश्चन है, मुंह की परत यानी मुंह की परत किससे बनी होती है? मुंह के परत किससे बनी होती है? तो आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा, पपड़ीदार उपकला यानी स्क्वेमाउस, स्क्वेमाउस एपिथेलियम। आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा, इसके पपड़ीदार उपकला स्क्वे स्क्वेमाउस एपिथेलियम। हमारे शरीर में कई अंग हैं, निम्नलिखित में से कौन सा अंग सबसे बड़ा है? तो सबसे बड़ा अंग हमारे शरीर का कौन सा है? तो त्वचा हो। आपका छप्पन नंबर क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा, त्वचा। त्वचा आपका शरीर का सबसे बड़ा अंग होता है। तो चलिए, मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग त्वचा होता है। यह शरीर का बाह्य आवरण होता है जिससे वातावरण और एपी वातावरण या एपिडर्मिस कहते हैं।
आपके शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन होती है? तो आपकी यकृत होती है। दूसरी कौन होती है? तो आपका अग्नाशय होता है। तो चलिए छप्पन नंबर क्वेश्चन का डिस्कशन हो गया और संतावन नंबर क्वेश्चन पढ़ते हैं। संतावन नंबर क्वेश्चन है, त्वचा के नीचे और आंतरिक अंगों के बीच ऊतक बनता है। यानी त्वचा के नीचे और आंतरिक अंगों के बीच ऊतक कौन बनता है? तो एक वासा होता है। वासा त्वचा त्वचा के नीचे और आंतरिक अंगों के बीच का ये ऊतक वासा होता है। तो आपका संतावन नंबर क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है, वासा। अंठावन नंबर क्वेश्चन है, मनुष्य मनुष्य में मनुष्य में एक संयोजी ऊतक के उदाहरण को पहचाने। कौन से संयोजी ऊतक है? हम बताए थे एक हड्डी होता है, तीन तरह के ऊतक होता है, तो एक हड्डी होता है और एक रक्त होता है। तो इस ऑप्शन में हड्डी दिया है, तो आपका अंठावन नंबर क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा, हड्डी। देखिए कौन कौन से होते हैं ये तीन, लचीले संयोजी ऊतक होते थे होते हैं, विशिष्टकृत संयोजी ऊतक होते हैं ते और संघन संयोजी ऊतक होते हैं। तो अच्छा लगे वीडियो तो लाइक और सब्सक्राइब करते रहिए। और चलिए उनसठ नंबर क्वेश्चन पढ़ते हैं। उनसठ नंबर क्वेश्चन क्या है? निम्नलिखित में से कौन सा एक संयोजी ऊतक है? तो आप चार ऑप्शन दिए हैं, चार ऑप्शन में से आसानी से एक ऑप्शन चुन सकते हैं, आपका हड्डी हो जाएगा संयोजी ऊतक। उनसठ नंबर क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा, हड्डी। ये उनसठ नंबर क्वेश्चन का डिस्कशन आसानी से आप पढ़ सकते हैं। और चलिए साठ नंबर क्वेश्चन है, हमारे शरीर की हड्डियों में कौन से ऊतक पाए जाते हैं? तो आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा, संयोजी ऊतक। मेरा टारगेट है कि आप लोग को सात हज़ार क्वेश्चन प्रोवाइड करूं और जल्द से जल्द ये सात हज़ार क्वेश्चन पूरा हो बायोलॉजी, फिजिक्स और केमिस्ट्री से। तो उसके बाद से हम यूथ पब्लिकेशन से रीजनिंग का क्वेश्चन, रीजनिंग का क्वेश्चन अब बोर्ड पर और पढ़ाएंगे। तो अच्छा लगे वीडियो तो लाइक और सब्सक्राइब करते रहिए। चलिए इकसठ नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से क्या एक पशु ऊतक नहीं है? निम्न में से क्या एक पशु ऊतक नहीं है? तो ये चार ऑप्शन दिया है, चारों ऑप्शन होगा आपका पशु ऊतक, इनमें से कोई नहीं है कि नहीं होगा, सब होगा। ये पेशी ऊतक होगा, संयोजी ऊतक होगा, उपकला ऊतक होगा और तंत्रिका ऊतक होगा, इसलिए स्टार दिया है आंसर इकसठ नंबर का, ये चारों होगा पशु ऊतक का आंसर। चलिए बासठ नंबर क्वेश्चन है, डैश ऊतक हमारे मुंह की आंतरिक स्तर को बनाता है। वही है, कौन से ऊतक हमारे मुंह के आंतरिक स्तर को बनाता है? तो आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा, सरल स्क्वेमस एपिथेलियम, यानी पपड़ीदार वही है, सरल स्क्वेमस एपिथेलियम, यानी बी ऑप्शन बासठ नंबर का क्वेश्चन का सही हो जाएगा। आप पढ़ सकते हैं डिस्कशन भी।
इतना बड़ा दिया है डिस्कशन। चलिए तिरसठ नंबर क्वेश्चन है, स्ट्रेटिफाइड स्ट्रेटिफाइड स्क्वेमस एपिथेलियम किसमें मौजूद है? तो आपका डी ऑप्शन सही हो जाएगा, त्वचा में। यानी स्ट्रेटिफाइड स्क्वेमस एपिथेलियम किसमें मौजूद है? तो त्वचा में। तो आप आसानी से पढ़ सकते हैं तिरसठ नंबर क्वेश्चन का। चौंसठ नंबर क्वेश्चन है, डैश ऊतक में मैट्रिक्स होते हैं और कोशिकाएं मैट्रिक्स में सन्निहित होती सन्निहित होती हैं। तो आपका तो आपका ए ऑप्शन सही हो जाएगा, संयोजी ऊतक। वही है संयोजी ऊतक। आपका चौंसठ नंबर क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है, संयोजी। पैंसठ नंबर क्वेश्चन है, डैश एक संयोजी ऊतक है। कौन सा एक ऊतक संयोजी ऊतक होता है? तो आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा, रक्त। रक्त क्या है? एक प्रकार का संयोजी ऊतक। और हड्डी भी क्या है? तो आपका संयोजी ऊतक। संयोजी ऊतक में मुख्य घटक में कौन से प्रोटीन पाए जाते हैं? ये आपके एग्जाम में पूछ सकता है कि संयोजी ऊतक के मुख्य घटक में कौन से प्रोटीन पाया जाता है? तो कोलेजन नामक प्रोटीन होता है। कौन सा प्रोटीन होता है? कोलेजन नामक प्रोटीन होता है। तो आप आसानी से मार सकते हैं। अगर ये क्वेश्चन दे दिया कि एक संयोजी ऊतक हड्डी हड्डी और रक्त होता है, तो आपसे पूछ भी सकता है कि संयोजी ऊतक में एक कौन से प्रोटीन होता है? तो कोलेजन नामक प्रोटीन होता है। पैंसठ नंबर क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। चलिए छियासठ नंबर क्वेश्चन पढ़ते हैं। पेशी ऊतक कितने प्रकार के होते हैं? पेशी ऊतक आपके तीन प्रकार के होते हैं, रेखित पेशी ऊतक, अरेखित पेशी ऊतक और हृदय पेशी ऊतक। तो आपका तीन नंबर छियासठ नंबर का क्वेश्चन सही है। सड़सठ नंबर चलिए, मानव शरीर मानव शरीर की त्वचा का सबसे बाह्य परत क्या कहलाती है? तो आपका एपिडर्मिस हो जाएगा, एपिडर्मिस हो जाएगा आपका बाह्य त्वचा अगर पूछेगा तो एपिडर्मिस हो जाएगा। तो चलिए बाह्य परत कितने परतों से मिलकर बनी होती है? तो चार परतों से मिलकर बनी होती हैं। ये है शल्की परत, स्वच्छ परत और कणिकाएँ कणिकायम परत और प्ररोही या अंकुरित परत। अड़सठ नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा हिस्सा मानव त्वचा का सबसे बाहरी हिस्सा होता है? तो आपका ए ऑप्शन सही हो जाएगा, एपिडर्मिस।
उनहत्तर नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से संयोजी ऊतक नहीं है। कौन सा एक प्रकार का संयोजी ऊतक नहीं है? तो आप आसानी से मार सकते हैं और देख भी सकते हैं। उपास्थित क्या है? एक संयोजी ऊतक होता है और रक्त एक संयोजी ऊतक है, अस्थि क्या है? एक संयोजी ऊतक है, लेकिन ये तंत्रिका कोशिका ये एक प्रकार का ऊतक नहीं है। तो ये ऑप्शन आपका सही हो जाएगा आसानी से उनहत्तर नंबर क्वेश्चन का। चलिए सत्तर नंबर क्वेश्चन पढ़ते हैं। सत्तर नंबर क्वेश्चन है, स्क्वेमस एपिथेलियम एपिथेलियम ऊतक फेफड़े के अल्वेली और जानवरों के अन्य हिस्सों में पाया जाता है, जहां डैश संकुचन और विश्राम होता है। तो ये एक प्रकार का अस्थाई है, अस्थाई है। स्क्वेमस एपिथेलियम ऊतक के फेफड़ों के अल्वेली और जानवरों के अन्य हिस्सों में पाए जाते हैं, जहां अस्थायी संकुचन और विश्राम होता है। तो आपका ये ऑप्शन सही हो जाएगा और आसानी से आप पढ़ भी सकते हैं। चलिए इकहत्तर नंबर क्वेश्चन है। इकहत्तर नंबर क्वेश्चन, किस प्रकार की कोशिका में त्वचा बनी है? किस प्रकार की त्वचा, सॉरी, किस प्रकार की कोशिका से त्वचा बनी है? तो आपका ये ऑप्शन सही हो जाएगा, अधिचर्म कोशिका से। अधिचर्म कोशिका से क्या होता है? त्वचा बनी है और त्वचा बनती है। तो आप पढ़ भी सकते हैं। बहत्तर नंबर क्वेश्चन है, डैश ऊतक के प्रकार ग्रंथियाँ बनाते हैं, यानी ग्रंथियाँ कौन से ऊतक से बनती हैं? तो आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा, एपिथेलियल। एपिथेलियल ऊतक के प्रकार से ग्रंथियाँ बनती हैं। कहने का क्वेश्चन का मतलब यही है। बी ऑप्शन बहत्तर नंबर का सही हो जाएगा। तिहत्तर नंबर क्वेश्चन है, जंतु कोशिका में वृक्क को यांत्रिक समर्थन प्रदान करने के लिए डैश एपिथेलियम इसकी आंतरिक परत निर्मित करती हैं। तो आपका ए ऑप्शन सही हो जाएगा, आयत फलकी, आयत फलकी क्यूबाइडल, क्यूबाइडल आपका ए ऑप्शन सही हो जाएगा, आयत फलकी या क्यूबाइडल, तिहत्तर नंबर क्वेश्चन का। चौहत्तर नंबर क्वेश्चन है, डैश ऊतक के प्रकार ग्रंथियां बनाते हैं। तो आसानी से आप बी ऑप्शन लगा सकते हैं, एपिथेलियल, एपिथेलियल ऊतक से ग्रंथियां बनती हैं। तो आपका पचा पचास चौहत्तर नंबर क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। पचहत्तर नंबर क्वेश्चन है, हिस्टामिन सर, हिस्टामिन स्रावक कोशिकाएं किसमें पाई जाती हैं? यानी किस हिस्टामिन स्रावक कोशिकाएं किसमें पाई जाती हैं? तो आपका ये ऑप्शन सही हो जाएगा, संयोजी ऊतकों में, यानी संयोजी ऊतकों में हिस्टामिन स्रावक कोशिकाएं पाई जाती हैं। तो आप आसानी से पढ़ सकते हैं, हिस्टामिन स्रावक कोशिकाएं संयोजी ऊतक में पाई जाती हैं। प्राणियों के संयोजी ऊतक के मुख्य घटक कोलेजन नामक प्रोटीन होता है। हम बताए थे ना कि संयोजी ऊतक में कौन से प्रोटीन पाए जाते हैं, तो आप आसानी से मार सकते हैं कोलेजन नामक प्रोटीन पाए जाते हैं।
आइए छिहत्तर नंबर क्वेश्चन, छिहत्तर नंबर क्वेश्चन है, अवका अवकाशोतक अवकाशोतक डैश के बीच एक पूरक ऊतक का काम करता है। तो आपका ये ऑप्शन सही हो जाएगा, त्वचा और मांसपेशियां के बीच एक पूरक ऊतक का काम करता है। तो आपका ये ऑप्शन सही हो जाएगा छिहत्तर नंबर क्वेश्चन का। सतहत्तर नंबर क्वेश्चन है, निम्न में लाल संवहनीय संयोजी ऊतक है। कौन सा लाल संवहनीय संयोजी ऊतक है? निम्न में से लाल संवहनीय संयोजी ऊतक है। तो लाल संवहनीय ऊतक कौन होते हैं? तो रुधिर होते हैं, यानी ब्लड रुधिर होते हैं। तो आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। तो रक्त का पीएच मान कितना होता है? सेवन पॉइंट फोर होता है। ये कैसा होता है? तो हल्का क्षारीय होता है, हल्का क्षारीय होता है, यानी सात के बीच जो होता है तो उदासीन होता है। तो सात के थोड़ा सा पार हुआ तो वो हल्का क्षारीय हो जाएगा और सात के पूरा जाएगा तो पूरा क्षारीय हो जाएगा। तो इसलिए यहाँ पर लिखा है हल्का क्षारीय, और हल्का क्षारीय आंसर सही है। आपके ऑप्शन में दे देगा पूरा क्षारीय, हल्का क्षारीय, उदासीन क्षारीय, ऐसे करके दे देगा, तो आप आसानी से पढ़कर मार सकते हैं। अठहत्तर नंबर क्वेश्चन है, डैश ऊतक ग्रंथियों का निर्माण करते हैं, यानी कौन से ऊतक ग्रंथियों का निर्माण करते हैं? तो आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा, वाहिका। वही एपिथेलियल, एपिथेलियल का हिंदी दिया है यहाँ पर वाहिका। तो आपका बी ऑप्शन अठहत्तर नंबर क्वेश्चन का सही हो जाएगा। चलिए पादप ऊतक से संबंधित आ गया क्वेश्चन सेवेंटी नाइन। सेवेंटी नाइन है, डैश ऊतक संवहन मूल बनाते हैं, डैश ऊतक संवहन पुल बनाते हैं। तो कौन से ऊतक हैं जो संवहन में प्रक्रिया करते हैं? तो जाइलम हो जाएगा आपका, और एक स्थूल कोण ऊतक हो जाएगा। नहीं सर, नहीं नहीं, उन सेवेंटी नाइन का, सेवेंटी नाइन का आपका आंसर सी हो जाएगा, जाइलम और फ्लोएम। जाइलम और फ्लोएम क्या होता है? आपका एक संवहनीय ऊतक होता है। तो आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा सेवेंटी नाइन का। जाइलम और फ्लोएम क्या होता है? तो जाइलम और फ्लोएम ऊतक कोशिकाओं के समूह होते हैं। जाइलम और फ्लोएम क्या होता है? तो ऊतक कोशिकाओं के समूह होते हैं। तो चलिए अस्सी नंबर क्वेश्चन है, फ्लोएम, फ्लोएम डैश के अतिरिक्त निम्नलिखित में से अन्य सभी से मिलकर बना है। तो आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा, फ्लोएम वाहिका से, फ्लोएम वाहिका से मिलकर बना है। तो आप पढ़ भी सकते हैं।
चालनी नलिकाएं और सभी कोशिकाएं, सखी कोशिकाएं, फ्लोएम तंतु और फ्लोएम मृदु तक। तो अस्सी नंबर क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। इक्यासी नंबर क्वेश्चन है, ये कौन सा स्थायी ऊतक एक पौधे को कठोर और मजबूत बनाता है? तो कठोर कौन होता है ऊतक, ये याद कर लीजिएगा, कठोर, मुलायम, कोमल आपके एग्जाम में पूछता है तो कठोर हो जाएगा स्क्लेरेनकाइमा। स्क्लेरेनकाइमा एक प्रकार का आ, कठोर ऊतक होता है, तो आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए स्क्लेरेनकाइमा एक अस्थायी ऊतक होता है, ये एक प्रकार का कठोर और मजबूत ऊतक होता है। स्थूल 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 कोण ऊतक यानी कोलेनकाइमा की कोशिका केंद्र युक्त लंबी अंडाकार या बहुभुजी जीवित और रसदानी युक्त होती है। ये क्या करते हैं कोलेनकाइमा? कोलेनकाइमा करते हैं पौधों को यांत्रिक सहायता प्रदान करते हैं। अब पैरेन्काइमा क्या है? पैरेन्काइमा एक सरल अस्थायी ऊतक है। इसकी इस ऊतक की कोशिकाओं में संघन और जीवित प्रोटोप्लाज्म एवं केंद्रक पाया जाता है। तो चलिए बिरासी नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पौधे का बाह्य त्वचा का कार्य नहीं है? यानी बाह्य त्वचा का कार्य कौन नहीं है? तो प्रकाश संश्लेषण करना ये नहीं है, लेकिन पौधों को संरक्षित रखना ये है, रोमों की सहायता से वायु के स्थिर रोधन परत तैयार करना ये भी है, वातसर्जन को नियंत्रित करना ये भी है। यानी बिरासी नंबर क्वेश्चन का कहने का मतलब अगर नहीं दिया रहता तो ए बी सी तीनों रहता, और लेकिन नहीं दिया है तो आपका डी होगा, यानी प्रकाश संश्लेषण करना ये नहीं है। तिरासी नंबर क्वेश्चन है, अस्थायी ऊतकों के निर्माण के लिए एक अस्थायी संरचना, आकार और क्रिया अपनाने की, की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो आपका ए ऑप्शन सही हो जाएगा, विभेदन। विभेदन अस्थायी ऊतकों के निर्माण के लिए एक अस्थायी संरचना, आकार और क्रिया अपनाने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो आपका ए ऑप्शन सही हो जाएगा, विभेदन। चौरासी नंबर क्वेश्चन है, डैश की कोशिकाएं कोनों पर अनियमित रूप से मोटी होती हैं। यानी कोनी रूप अनियमित रूप से कौन सी ऊतक होती हैं कि कोने रूप पर अनियमित रूप से मोटी होती हैं? तो आपका ये ऑप्शन सही हो जाएगा, स्थूलकोण ऊतक यानी कोलेनकाइमा। कोलेनकाइमा कौन कैसा कैसे हम पहचाने कि ये कौन से ऊतक हैं? तो वो कोने पर क्या होता है, अनियमित रूप से मोटी होती हैं।
आप भी पढ़ भी सकते हैं। पचासी नंबर क्वेश्चन है, डैश ऊतक में कोशिकाएं जीवित लंबी और कोने पर अनियमित रूप से मोटी होती है। तो आप आसानी से मार सकते हैं, कोलेनकाइमा होगा आपका, ई सी ऑप्शन सही हो जाएगा पचासी नंबर क्वेश्चन का। अब चलिए छियासी नंबर, सीव ट्यूब और सह कोशिकाएं मुख्य रूप से डैश के संचरण के लिए उत्तरदायी होती हैं। तो आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा, पौधों में भोजन के लिए, पौधों में भोजन के लिए उत्तरदायी होती हैं। आपका सतासी नंबर क्वेश्चन है, डैश के जमाव के कारण दृढ़ ऊतक की कोशिका भित्तियाँ मोटी होती हैं, यानी वही है आपका लिग्निन के कारण। सतीस सतासी नंबर क्वेश्चन का आंसर ए हो जाएगा, लिग्निन के जमाव के कारण दृढ़ ऊतक की कोशिकाएं भित्तियाँ मोटी होती हैं। और अट्ठासी नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा विकल्प तने और जड़ों के शीर्ष पर पाया जाता है? तो आपका ये ऑप्शन सही हो जाएगा, शीर्ष विभाज्य ऊतक। शीर्ष विभाज्य ऊतक पौधों के शीर्ष पर पाया जाता है। अट्ठासी नंबर क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। नवासी नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से किस ऊतक में कठोर कोशिका भित्ति पाई जाती है? तो आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा, स्क्लेरेनकाइमा। स्क्लेरेनकाइमा कैसा ऊतक होता है? एक अस्थायी यानी कठोर ऊतक होता है। तो आपका ये सी ऑप्शन सही हो जाएगा। नब्बे नंबर क्वेश्चन है, डैश के कारण स्क्लेरेनकाइमा कोशिका की दीवार मोटी होती है, यानी लिग्निन के कारण स्क्लेरेनकाइमा कोशिका की दीवार मोटी होती है, यानी बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा नब्बे नंबर क्वेश्चन का। इक्यानवे नंबर क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा सरल अस्थायी ऊतक नहीं है? तो आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा, ये एक प्रकार का सरल अस्थायी ऊतक नहीं होता है, लेकिन जीवितक जी, जीवितक और कोलेनकाइमा स्क्लेरेनकाइमा ये एक अस्थायी ऊतक होता है, ये नहीं होता है, यानी इक्यानवे नंबर क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। बानवे नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सरल अस्थायी ऊतक नहीं है? तो आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा, जाइलियम, जाइलम, कोलेनकाइमा, शीर्ष विभाज्य ऊतक और कैम्बियम यह अस्थायी ऊतक है, लेकिन जाइलम एक अस्थायी ऊतक नहीं है। और तिरानवे नंबर क्वेश्चन है, पौधे के कौन सा हिस्सा पानी और खनिज के परिवहन को सक्षम करता है? तो आप देखिए, जल से संबंधित कोई भी क्वेश्चन आएगा ऑप्शन में तो आप आसानी से पुट कर सकते हैं या आसानी से आप अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा, जाइलम। जाइलम का कार्य क्या है? जाइलम पौधे में पाए जाने वाला एक संवहन ऊतक है जो पौधे में पानी और खनिज के परिवहन को सक्षम बनाता है।
दूसरा संवहन ऊतक फ्लोएम है। रसारोहण की क्रिया जाइलम ऊतक के भीतर से होती है। तो आप आसानी से पढ़कर मार सकते हैं। चौरानवे नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा ऊतक मुख्य रूप से मृत कोशिका कोशिकाओं से बना है? तो आपका ए ऑप्शन सही हो जाएगा जाइलम। इसलिए इसको हम अस्थायी ऊतक नहीं मानते हैं। लेकिन ये तीनों दिया है, ये कोलेनकाइमा, पेरेनकाइमा, एरेनकाइमा, ये अस्थायी ऊतक है, लेकिन हम इसको जाइलम को अस्थायी ऊतक नहीं मानते हैं। इसलिए आपका ए ऑप्शन सही हो जाएगा कि निम्नलिखित में से कौन सा ऊतक मुख्य रूप से मृत कोशिकाओं में बना, कोशिकाओं से बना है। मृत कोशिकाओं से कौन सा ऊतक बना होता है? तो जाइलम। ऐसे करके क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है। चौरानवे नंबर क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। पंचानवे नंबर क्वेश्चन है, पौधे में कौन सा ऊतक पानी का संवहन करता है? तो आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा जाइलम। इनमें से इनमें से कौन सी कोशिकाएं जड़ों में पौधों के अन्य भागों तक जल का परिचालन करती हैं? तो आपका डी ऑप्शन सही हो जाएगा जाइलम। छियानवे नंबर क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही है जाइलम। संतानवे नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन कौन पौधे में जल के वहन से संबंधित हैं? तो आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा जाइलम। आप पढ़ भी सकते हैं जाइलम के प्रकार। अंठानवे नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से ऊतक का अंतरकोशिकीय क्षेत्र बड़ा होता है? तो आपका ए ऑप्शन सही हो जाएगा पेरेन्काइमा। पेरेन्काइमा के अंतरकोशिकीय क्षेत्र क्या होता है? बड़ा होता है। निन्यानवे नंबर क्वेश्चन है, डैश ऊतक एकमात्र पादप ऊतक हैं जो कोशिकाओं के विभाजन द्वारा नई कोशिकाओं को उत्पादन करता है। तो आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा, विभाज्य ऊतक या या मेरिस्टेमेटिक। आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा निन्यानवे नंबर का। तो आप आसानी से पढ़ भी सकते हैं और अच्छा लगे वीडियो तो लाइक और सब्सक्राइब करते रहिए। चलिए सौ नंबर क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन, पौधे के तनों में छल्लों के रूप में पाई जाने वाली आकृति जो उनकी वृद्धि में सहायक होती हैं, निम्न में से कौन से ऊतक पाए जाते हैं? तो आपका ए ऑप्शन सही हो जाएगा लेटरल मेरी मेरिस्टेमेटिक ऊतक। तो आपका सी ए ऑप्शन सही हो जाएगा लेटरल मेरिस्टेमेटिक ऊतक। तो सौ सौ क्वेश्चन हो गया आपका बायोलॉजी पार्ट थ्री से संबंधित और पार्ट फोर शाम को आएगा, तो शेयर ज़रूर कीजिएगा। और हम, मेरा टारगेट है कि आपको बीच सात हज़ार क्वेश्चन प्रोवाइड करूं और जो एग्ज़ाम में आया हुआ है टोटल क्वेश्चन, प्रीवियस क्वेश्चन हम अपने यूट्यूब के माध्यम से पढ़ाते पढ़ाते हुए आपके बीच सात हज़ार क्वेश्चन साइंस से संबंधित पूछूं। तो अच्छा लगे वीडियो तो लाइक और सब्सक्राइब करते रहिए और अब वीडियो देखिए तो शुरू से अंत तक देखिए, क्योंकि मान लीजिए कि कोई भी अगर क्वेश्चन छूट गया तो ये नहीं कि आप वो जान पाएंगे। क्वेश्चन को जानिए और क्वेश्चन के डिस्कशन को जानिए तो आपके लिए ज़्यादा बेनिफिट होगा, ज़्यादा फ़ायदा होगा। इसलिए कोई भी क्वेश्चन को आप छोड़िए मत, कोई भी क्वेश्चन को, हर एक क्वेश्चन को पढ़िए तभी आपको फ़ायदा होगा और हर एक क्वेश्चन पढ़ने के लिए कोशिश कीजिए। तो अच्छा लगे वीडियो तो लाइक और subscribe करते रहिए। और पचास क्वेश्चन है और ज़्यादा लंबा हो गया है वीडियो, पच्चीस या छब्बीस मिनट का हो गया है, तो थोड़ा डिस्कशन के चलते वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाता है। तो आपके लिए हम डिस्कशन थोड़ा लेकर और पढ़ाते हैं कि आपको समझ में आए। तो अच्छा लगे वीडियो तो लाइक subscribe करते रहिए। जय हिंद, जय भारत।